Hello everyone, welcome to Civil Tech Solution. पिछले क्लास में हम बहुत ही डिटेल में डिस्कशन किए थे सिलेबस। उस सिलेबस में पहला टॉपिक था फाउंडेशन, जिसमें हमको एक ही फाउंडेशन पढ़ना था जिसका नाम था स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन, यानी कि खसकेदार नींव। तो आज हम पढ़ेंगे फाउंडेशन, ठीक है। समझिए, पढ़ेंगे हम क्या, कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे? पहला टॉपिक फाउंडेशन है ना। फाउंडेशन मतलब क्या होता है आपका नींव। एक बात याद रखिएगा कि टाइम हम थोड़ा सा लेंगे, ठीक है। फिर हम वही बात कर रहे हैं कि थोड़ा सा पढ़ाने में हम टाइम लेंगे, लेकिन एकदम डिटेल में पढ़ाएंगे, एक कंसेप्ट नहीं छूटने वाला, ठीक है। ऐसा नहीं आए आज का टॉपिक है फाउंडेशन, अब बना दिए चले गए, समझ आए ना आए, ठीक है। थोड़ा सा सबसे पहले हम कुछ कंसेप्ट को बताएंगे, उसके बाद बताएंगे बनता कैसे है, उसके बाद फाइनली हम उसको बनाएंगे, ठीक है। तो देखिएगा फाउंडेशन कहते किसे हैं। सबसे पहले क्वेश्चन यही आएगा फाउंडेशन कहते किसे हैं। तो फाउंडेशन क्या होता है कि बिल्डिंग का वह पार्ट जो ग्राउंड लेवल से नीचे रहता है, यानी भूमि तल यानी जमीन तल, ग्राउंड लेवल मतलब भूमि तल या फिर जमीन तल। तो बिल्डिंग का वह पार्ट जो ग्राउंड लेवल के नीचे रहता है फाउंडेशन कहलाता है। सिंपल सा है ना। तो फाउंडेशन जान गए, दिखाई नहीं देता है, एक ग्राउंड लेवल के नीचे रहता है। तो फाउंडेशन कितने प्रकार का होता है? फाउंडेशन मेनली होता है दो प्रकार के। फाउंडेशन कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के। सबसे पहला होता है सैलो फाउंडेशन, है ना। क्या हो जाएगा आपका सैलो फाउंडेशन। अब फाउंडेशन पूरा नहीं लिख रहे हैं, ऐसा कर देंगे आप समझ जाएंगे। दूसरा क्या होता है आपका डीप फाउंडेशन, है ना। डोंट वरी, घबराइए एकदम नहीं, हिंदी भी लिखेंगे। क्या होता है आपका सैलो फाउंडेशन और दूसरा क्या होता है डीप फाउंडेशन। सैलो फाउंडेशन मतलब क्या होता है? उथली नींव, है ना। क्या हो जाएगा आपका उथली नींव, और इसका मतलब क्या होता है गहरी नींव, है ना। डीप मतलब क्या होता है गहरा। तो उथली नींव और गहरी नींव दो प्रकार के हमारे पास फाउंडेशन मिले। अब इस सैलो फाउंडेशन के भी कई टाइप होते हैं, है ना। इस सैलो फाउंडेशन के कई टाइप हैं, बहुत सारे टाइप है। पहला टाइप है आपका, आप जानते हैं स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन। कौन सा मेरे लाल? स्प्रीड फुटिंग, है ना, स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन, है ना। यानी क्या होता है, हिंदी क्या होता है इसका? खसकेदार नींव। यही हमको पढ़ना है, है ना, खसकेदार नींव। ओके, कल हम जब सिलेबस डिस्कशन कर रहे थे तो रेड पेन यूज कर दिए थे, तो डोंट वरी, रेड नहीं, रेड आज यूज ही नहीं करेंगे, आपको अच्छे से दिखाई देगा सारी चीजें। यानी यही चीज आपको क्या करना है, पढ़ना है। कौन सा पढ़ना है भाई?
कौन सा हम पढ़ेंगे? बस खसकेदार नींव, ठीक है, खसकेदार। दूसरा होता है आपका कॉलम फुटिंग। क्या हो जाएगा आपका? कॉलम फुटिंग। एक किस सेमेस्टर में पढ़ेंगे कॉलम फुटिंग? आप पढ़ेंगे फोर्थ सेमेस्टर में। कॉलम फुटिंग किस में पढ़ना है आपको? फोर्थ सेमेस्टर में। फिर इसका एक टाइप होता है राफ्ट फाउंडेशन, एक कभी नहीं पढ़ेंगे, मतलब इसका drawing नहीं कभी पढ़ने वाले हैं। एक क्या मिलेगा आपका? राफ्ट फाउंडेशन। फिर इसके बाद एक मिलता है ग्रिलेज फाउंडेशन। एक कब पढ़ेंगे? ग्रिलेज, है ना, ग्रिलेज फाउंडेशन। ये आप पढ़ेंगे एकदम फाइनल सेमेस्टर, यानी कि सिक्स सेमेस्टर में पढ़ेंगे। इसके अलावा इसके बहुत टाइप होते हैं, हम उनमें इंटरेस्टेड नहीं है। बताइए, हम सब में इंटरेस्टेड हैं क्या? नहीं इंटरेस्टेड है। हम सिर्फ किस में इंटरेस्टेड हैं? सिर्फ और सिर्फ स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन में। किस में इंटरेस्टेड हैं भाई हम? सिर्फ और सिर्फ स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन में इंटरेस्टेड है, ठीक है, है ना। हमको क्या पढ़ना है? सिर्फ और सिर्फ खसकेदार नींव। अब देखिए गहरी नींव किसे कहते हैं। गहरी नींव में कौन कौन से टाइप होते हैं। एक होता है आपका पाइल फाउंडेशन। अभी हम बताते हैं कहते किसे हैं, अभी तो हम बता रहे हैं कि टाइप कौन कौन से हैं। एक होता है पाइल फाउंडेशन, है ना। दूसरा होता है आपका वेल फाउंडेशन। क्या होता है आपका? वेल फाउंडेशन, ठीक है। अब देखिएगा, अब पाइल पिलर आप लोग जानते हैं जो ओवर ब्रिज रहता है, नदी में ब्रिज कर लीजिए या फिर सड़क पे ओवर ब्रिज रहता है और जो बना रहता है वो क्या है? पाइल हो गया। वेल फाउंडेशन कुआं, सिंपल सा जो कुआं होता है भाई वो भी तो ग्राउंड लेवल के नीचे है। और Civil Engineer के लिए जो ग्राउंड लेवल के नीचे है वो स्ट्रक्चर फाउंडेशन कहलाता है। जो कुआं होता है वो फाउंडेशन ही होता है, ठीक है। हाँ, अब समझते हैं कि सैलो फाउंडेशन कहते किसे किसे है, ठीक है। अब हम क्या समझेंगे कि सैलो फाउंडेशन यानी उथली नींव कहते किसे है। तो ध्यान दीजिए उथली नींव किसे कहते हैं, उससे पहले हम समझते हैं। चलिए लिख ही दे रहे हैं। जो जो चौड़ाई होता है ना, किसकी चौड़ाई भाई? नींव की चौड़ाई। नींव की जो चौड़ाई है यानी जो बी है, नींव की चौड़ाई बी है, वो क्या है? अधिक रहेगा किससे? नींव की गहराई से। ध्यान दीजिएगा, सारी चीज आप नोट करिएगा। नींव की गहराई से क्या है, है ना, जब नींव की चौड़ाई नींव की गहराई से अधिक रहेगा या बराबर रहेगा तो उस नींव को हम कहेंगे उथली नींव, यानी ऊपर ऊपर गहराई इसकी कम है। देखिए चौड़ाई से इसकी गहराई कम है। अब नींव की चौड़ाई और गहराई क्या होता है समझते हैं। इससे पहले इसको लिख देते हैं कि जो यहाँ चौड़ाई रहेगा ना डीप फाउंडेशन का, जो नींव की चौड़ाई रहेगा, जो नींव की चौड़ाई रहेगा वो कम रहेगा किससे? नींव की गहराई से। बहुत आसान है, एकदम आसान है, आप लीजिए देखिए, मजा ना आ जाए तो फिर कहिएगा आप क्लास में, ठीक है।
देखिए कितना आसान है भाई। गहरी नींव किसे कहते हैं? जब नींव की गहराई नींव की चौड़ाई से अधिक हो। अब बताइए जब वेल जब हम पिलर बनाते हैं तो काफी गहरा जाता है कि नहीं जाता है? यानी उसके डाया का अपेक्षा, डाया को हम एक तरह से मान लेंगे चौड़ाई, उसके डाया का अपेक्षा यदि रेक्टेंगल कॉलम है तो रेक्टेंगल के अपेक्षा उसकी गहराई क्या होती है? बहुत अधिक होती है। यानी जब नींव की चौड़ाई, यानी नींव की गहराई चौड़ाई से अधिक है तो गहरी नींव, कि वो गहराई तक जा रहा है, क्या कह दिया? गहरी नींव। उथली नींव, उथली मतलब ऊपर ऊपर, उथली मतलब क्या होता है मेरे भाई? ऊपर ऊपर होता है। तो उथली नींव किसे कहेंगे? जब चौड़ाई क्या हो, गहराई से अधिक हो, यानी कम गहरा हो, गहराई क्या हो, कम हो। सिंपल समझ पा रहे हैं, है ना। अब देखिए हम समझेंगे कि चौड़ाई और गहराई है क्या चीज, ठीक है। चलिए समझते हैं इसको, चौड़ाई और गहराई क्या चीज है, ठीक है। अब देखिएगा, जैसे ये हो गया क्या आपका ग्राउंड लेवल, ये क्या हो गया आपका ग्राउंड लेवल। ग्राउंड लेवल समझ आता है? हाँ भाई हम जानते हैं मेरे बच्चे बहुत तेज तेज यहाँ हैं, ठीक है ना। ग्राउंड लेवल यानी भूमि तल, है ना, क्या है? भूमि तल, जमीन तल, ग्राउंड लेवल, ठीक है। यहाँ से थर्ड सेमेस्टर से आपका Engineering शुरू होता है, इसलिए एक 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 चीज को जो एकदम आसान चीज है उसको हम डिटेल में बताएंगे, ठीक है। जैसे हम ग्राउंड लेवल कह सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ग्राउंड लेवल भी ग्राउंड लेवल पर भी बहुत लोगों को समझ आएगा, लेकिन जब हम कह दिए कि जमीन तल भूमि तल तो ज़्यादा समझ आ गया, क्योंकि हो सकता है ग्राउंड किसी को ना समझ आए, ठीक है, है ना। चलिए अब देखिए, अब हम जब क्या करेंगे, जब हम foundation बनाएंगे तो क्या करेंगे, एक ग्राउंड है इसको खोदेंगे, नींव बनाने के लिए क्या करेंगे, हम खुदाई करेंगे। हम किसकी बात खुदाई कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इसकी हम खुदाई कर रहे हैं, ठीक है ना। हाँ देखिए क्या किया, हम खुदाई कर दिए इतना ग्राउंड लेवल से नीचे कुछ खोदे, है ना, इतना चौड़ा, ठीक है ना, इतना क्या हो गया आपका चौड़ा हो गया, ठीक है। देखिए एक खोद कर मिट्टी क्या किया हम यहाँ से निकाल दिए, क्या किया यहाँ से हम मिट्टी को क्या कर दिए मेरे भाई बताइए, मिट्टी क्या कर दिए यहाँ से हम निकाल दिए, है ना। बताइए समझ आ रही चीज़ है, मिट्टी क्या किया यहाँ से हम निकाल दिए। जो ये वाली चीज़ है, जो ये वाली चीज़ है, कौन वाली चीज़ है भाई, किसकी हम बात कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं, ए। यही क्या होता है, यही क्या होता है मेरे भाई, यही होता है नींव की चौड़ाई बी। नहीं अच्छा लग रहा है ना, यही क्या होता है आपका नींव की चौड़ाई होता है बी, ठीक है। यही क्या होता है, ओहो ज़्यादा मिट गया, कोई बात नहीं, ठीक है। यही क्या है नींव की चौड़ाई, है ना, यही क्या है नींव की चौड़ाई बी।
ठीक है, नींव की चौड़ाई समझ आ गया, जितना चौड़ा खोदते हैं बहुत आसान है। उसके बाद ये वाली चीज, ये वाली चीज, इसे क्या कहते हैं, नींव की गहराई डी, यानी कि ग्राउंड लेवल से जितना नीचे जाएंगे वही तो गहरे में जा रहे हैं, ग्राउंड लेवल से जितना नीचे जाएंगे वही क्या होगा, नींव की गहराई। बताइए एकदम कोई दिक्कत अभी तक? कोई दिक्कत नहीं होगा, समझ आ गया। अभी तक हम क्या पढ़ाए, कुछ नहीं, बहुत आसान आसान टॉपिक पढ़ा है। फाउंडेशन क्या है, बिल्डिंग का वह पार्ट जो दिखाई नहीं देता है। फाउंडेशन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार का होता है, पहला उथली नींव, दूसरा गहरी नींव। जब नींव की चौड़ाई उसकी गहराई के बराबर या अधिक होती है, जब नींव की चौड़ाई उसकी गहराई के बराबर या अधिक होती है तो उसे कहते हैं उथली नींव। उथली नींव कई तरह के होते हैं, जैसे spread footing foundation, column footing, raft foundation, grillage foundation. क्या सारा पढ़ना है? नहीं सर, एक ही पढ़ना है, स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन। गहरी नींव किसे कहते हैं? जब नींव की गहराई उसकी चौड़ाई से अधिक होती है उसे कहते हैं गहरी नींव, जैसे कि पाइल फाउंडेशन, वेल फाउंडेशन। क्या इसको पढ़ना है? नहीं। हम कहीं इतने तरह से इतना फाउंडेशन लिखे हैं, हम इंटरेस्टेड किस में हैं? कहीं और दिमाग नहीं लगाना है। किसमें इंटरेस्टेड है? आपका दिमाग कहीं और गया होगा। हम इंटरेस्टेड हैं इसमें, स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन में, खसकेदार नींव में। किसमें इंटरेस्टेड है? खसकेदार नींव में। तो चलिए अब किसको देखेंगे हम? खसकेदार नींव को। ठीक है, किसमें किसमें देखेंगे अब हम? खसकेदार नींव को। चलिए अब खसकेदार नींव का नाम खसकेदार क्यों पड़ा है इसको समझते हैं। सबसे पहले हम थ्री डी बनाते हैं कि नींव दिखता कैसे है। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे? थ्री डी बनाएंगे, ये नींव दिखता कैसे है, फिर आपको समझ आएगा ये नींव दिखता है। उसके बाद एक क्वेश्चन लेंगे, उसके बाद ड्राइंग बनाएंगे, फटाक से समझ आएगा। ठीक है, चलिए फिर हम वही कहेंगे कि ये क्या था आपका ग्राउंड लेवल, मेरे भाई ये क्या था, ये क्या था आपका ग्राउंड लेवल। ग्राउंड लेवल उबड़ उबड़ खाबड़ ही होता है, है ना। ग्राउंड लेवल क्या होता है? उबड़ खाबड़ ही होता है। ठीक है, अब यहाँ हमको क्या बनाना है? स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन। चलिए लिख दे रहे हैं, क्या हमको पढ़ना है? स्प्रीड, स्प्रीड फुटिंग, है ना। अब हम हम अपने मेन जो हम पढ़ना था उस पर आ गए, स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन। ठीक है, है ना, स्प्रीड फुटिंग फाउंडेशन। ठीक है, चलिए ये था आपका जमीन। अब जमीन पे हम क्या करेंगे? खुदाई करेंगे। चलिए भाई जमीन पे खुदाई करेंगे। आ गए, इतना गहरा और इतना चौड़ा, मिला कि नहीं मिला बताइए? मिल गया। ये क्या मिला आपका, है ना, इतना गहरा और इतना चौड़ा। ठीक है, है ना। इसको क्या करते हैं भाई, मिटाते हैं इसको।
ठीक है, इसको क्या करते हैं, मिटाते हैं, ठीक है। तुम क्यों मिट रहे भाई, हम्म, इतना चौड़ा और इतना गहरा, चीजें समझ आ रही। अब बताइए ये foundation काफी लंबा होगा कि नहीं? भाई लंबा तो काफी होगा, भाई लंबा तो काफी होता है, है ना। लंबा क्या होता है, काफी लंबा होता है, जहां तक लेके जाना है चले जाइए, ठीक है। अब क्या किए, खुदाई कर दिए। खुदाई करने के बाद सबसे पहला पहला काम क्या होता है आपके घर में, सोचिए पहला काम क्या होता है, उसमें ईंट डालते हैं, बालू डालते हैं, माटी डाल के दुरमुट से क्या करते हैं, कुटाई करते हैं। डालते हैं कि नहीं डालते हैं? ईंट का टुकड़ा, बालू और थोड़ा थोड़ा पानी छिड़क करके दुरमुट से क्या करते हैं, उसकी कुटाई करते हैं। उसे हम कहते हैं सोलिंग। उसे क्या कहते हैं, सोलिंग करना। जब वो बता दिए drawing का पार्ट नहीं है। तो देखिए ये क्या हो गया आपका, ये हो गया foundation की चौड़ाई कैपिटल बी, ये क्या हो गया foundation की गहराई कैपिटल डी। ओके, कुछ देखिएगा, कुछ क्या हो गया, कुछ दूरी तक क्या किए, देखिए कुछ दूरी तक हम क्या किए, इसमें क्या भर दिए भाई, पीसीसी, बताइए, है ना। लेकिन आपके घर में ईंट बालू पानी डालकर कुटाई किया जाता है, लेकिन हम तो ठहरे इंजीनियर, हम ईंट नहीं यूज करेंगे, हम कंक्रीट यूज करेंगे। लेकिन कौन सा कंक्रीट, वो कंक्रीट काफी कमजोर होगा, जिसे हम क्या कहेंगे, पीसीसी। कल बताए थे सीसी से कमजोर क्या होता है, पीसीसी होता है। दोनों में मटेरियल तो एक ही रहेगा, सीमेंट बालू गिट्टी का पानी के साथ मिक्सर, लेकिन पीसीसी कमजोर रहेगा। देखिए त्रिभुज बनाए हैं जो हम खाली खाली बनाए हैं, ठीक है ना। उसके बाद बालू और सीमेंट क्या कर देंगे, इसमें हम भर देंगे, आपको चीजें समझ आ रही होंगी, है ना। तो ये क्या हो गया कि कमजोर कंक्रीट नीचे सबसे डाल दिए, है ना। इसे हम क्या नाम दिए, इसे हम कह दिए क्या, पीसीसी। इसे हम क्या कह दिए मेरे लाल, पीसीसी, ठीक है। आपके घर में किया जाता है, एकदम पूरी लंबाई में किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा, पूरी लंबाई में, ठीक है। अब पूरी लंबाई वाले को हम क्या करते हैं ना, मिटाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको समझ आ गया होगा ये क्या रहेगा, पूरी लंबाई तक रहेगा, ठीक है ना। कहाँ तक रहेगा मेरे भाई, पूरी लंबाई तक रहेगा। लेकिन हम क्या किए, पूरी लंबाई को और मिटा दिए, तो फालतू हम बस बताए थे आपको समझाने के लिए, ठीक है, है ना, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो कमेंट कर दीजिएगा आप लोग, वैसे हम दिक्कत नहीं होने देते हैं, ठीक है, डोंट वरी। चलिए ठीक है। अब देखिए उसके बाद क्या होता है, उतने के बाद एक चौड़ा दीवार चलाया जाता है। चलिए इस पे हम क्या चलाते हैं, दीवार चलाते हैं, एक चौड़ा सा दीवार, ठीक है। चलिए भाई इस पे हम क्या चला दिए, देखिए चौड़ा सा एक दीवार चला दिए, एक चौड़ा सा क्या चला दिए हम, दीवार चला दिए, है ना। देखिए क्या चला दिए हम, दीवार चला दिए, ठीक है, है ना। क्या चला दिए हम, दीवार चला दिए एक चौड़ा सा, ठीक है ना। हाँ जी ठीक है सर, आगे बढ़िए। चौड़ा दीवार चला दिए, तीन रद्दा चला दिए, है ना, तीन रद्दा दीवार का चला दिए हम, हो गया, दीवार चल गया। इसके ऊपर क्या करते हैं भाई, इसके ऊपर एक पतला सा दीवार चलाते हुए एकदम छत तक पहुंच जाते हैं। बताइए, ऐसा ही तो बनता है फाउंडेशन। कैसा बनता है मेरे भाई? ऐसा ही बनता है फाउंडेशन। यानी कह दें आपका क्या फाउंडेशन हो गया, तो हम कहेंगे हाँ आपका फाउंडेशन हो गया, यही पढ़ना है, ठीक है। क्या यही खसके, खसकेदार नहीं हो। अब खसका कहाँ है? देखिए ये जो छूटा है, ये जो छूटा है, ये जो छूटा है, इसी को हम क्या कहते हैं? खसका कहते हैं। जो किनारे छूट रहा है ना, ये वाला किनारे से जो छूट रहा है, इसी को हम क्या कहते हैं? खसका कहते हैं। तो ऐसा ही होता है, आपके घर में अपने देखे होंगे, ठीक है। तो ये जो स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन होता है, बहुत मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग के लिए नहीं होता है, मैक्सिमम दो से तीन बिल्डिंग तक ही इसको यूज कर सकते हैं, यानी दो से तीन मंजिले बिल्डिंग के लिए, यदि दो तीन मंजिले के लिए ये फाउंडेशन है, पहले बनता था, अब तो हम इसको बनाते नहीं, अब तो कॉलम फुटिंग का यूज करते हैं, ठीक है। तो स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन क्या होता है कि दो तीन मंजिल बिल्डिंग के लिए ही यूज होता है। समझ आ गई चीजें। पीसीसी, उसको दीवार की चिनाई की, उसके बाद यही फाउंडेशन ये, उसके बाद पतला करते हुए चले गए, किनारे से जो आपका छूट रहा है इसे ही क्या कहते हैं हम? खसका। इसीलिए इसका नाम है खसकेदार नींव, है ना, आसान। अब चलिए इसका एक्चुअल थ्री डी बताते हैं। अभी तो हम बताए कि आपका घर में बनता कैसे है, अब इसका एक्चुअल क्या बनाएंगे हम, इसका एक्चुअल थ्री डी बनाते हैं, ये दिखेगा कैसे, ठीक है। चलिए जी दिख, दिखाते हैं इसको हम कैसे दिखेगा। देखिए सबसे पहले आप लोग कल शिकायत किए थे, हम कमेंट देख रहे थे, रेड यूज नहीं करना है, नहीं तो हमको पाप लगेगा, ठीक है ना, ठीक है। हाँ चलिए चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बनाते हैं क्या, पीसीसी। सबसे पहले क्या बना दिए हम, पीसीसी बना दिए, ठीक है। तो इधर आ जाओ पीसीसी, ठीक है। उसके बाद क्या बना देंगे भाई, उसके बाद बना देंगे हम फर्स्ट फुटिंग, उसके बाद फर्स्ट फुटिंग, सेकंड फुटिंग और थर्ड फुटिंग। अब देखिए हम आपको बस सिंपल सा एग्जांपल दिया था ना, लेकिन फुटिंग बहुत ज़्यादा होता है, फुटिंगों की संख्या है तीन चार फुटिंग मिलेगा। चीज़ें समझ आ रही है ना। अब देखिएगा हम बता रहे हैं, मज़ा आ जाएगा, बस बने रहिए आप, बस आपको क्या करना है, बने रहना है। कहाँ बने रहना है, सेशन में बने रहना है भाई, ठीक है। हाँ सर बने तो हैं ही हम, ठीक है, फिर बने रहिए, है ना, ठीक है, है ना। चलिए ये क्या हो गया आपका स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन का हम बना रहे हैं आपका थ्री डी। क्या बना रहे हैं, थ्री डी, ठीक है। ठीक है सर आप बनाइए, हम लोग समझ जाएंगे, हम जानते हैं मेरे बच्चे यहाँ तेज तेज हैं, ठीक है, है ना, ठीक है भाई। एक मिनट रुकिए, बस बनाते हैं इसको हम, डोंट वरी, थोड़ा सा टाइम लगेगा, है ना, क्योंकि थ्री डी है ना।
ठीक है, है ना। अरे भाई क्यों इधर उधर दब रहे हो, ठीक है, वेट ए मिनट, बस बन ही गया है, ठीक है, डोंट वरी। हाँ, चीजें समझ आ रही हैं। ये हुआ आपका क्या, स्प्रीड फुटिंग foundation का थ्री डी। ये क्या मिला आपको, स्प्रीड फुटिंग foundation का थ्री डी। हम पहले ही बताए थे टाइम तो लेंगे हम, लेकिन आपके दिमाग में छाप के जाएंगे। ये मेरा वादा है, मेरा वचन ही है, मेरा वचन ही मेरा शासन है। देखिएगा, हो गया ना। अब चलिए देखते हैं, ठीक है। ये क्या हुआ आपका, स्प्रीड फुटिंग foundation का थ्री डी। इसे हम क्या कहते हैं बताइए आप लोग खुद, इसे हम क्या कहते हैं, किसे भाई, इसे, इसे हम क्या कहेंगे बताइए, इसे, है ना, बताइए आप लोग तेज हो गए होंगे आप, इसे क्या कहेंगे, ये foundation का क्या है बताइए, ये foundation का क्या है, गहराई है कि चौड़ाई है मेरे लाल, ये foundation का क्या है, तो कहेंगे सर अब तो हम तेज हो गए हैं, ये foundation की चौड़ाई है, है कि नहीं। यहाँ कहीं ना कहीं क्या होगा, ग्राउंड लेवल होगा, यहाँ कहीं ना कहीं क्या होगा, यहाँ कहीं ना कहीं ग्राउंड लेवल होगा, जमीन तल होगा, यहाँ क्या होगा, जमीन तल होगा, है ना। देखिए इसे हम क्या लिख दिए, ग्राउंड लेवल जी एल। फिर इधर भी कहीं ना कहीं क्या होगा, जमीन तल होगा, ग्राउंड लेवल, जिसके नीचे आया होगा। ये जो सिंबल है ना, ये वाला सिंबल, ये जमीन का सिंबल है, अभी हम drawing में अच्छे से बताएंगे उसको, ठीक है। ये नहीं जब ये ग्राउंड लेवल है भाई, कहीं ना कहीं जमीन नीचे गया होगा, तो इसे क्या कहेंगे मेरे लाल, इसे क्या कहेंगे आप लोग बता दीजिए, इसे क्या कहेंगे, इसे, इसे क्या कहेंगे, तो कहेंगे सर इसको भी हम लोग जानते हैं, क्या कहेंगे, तो इसे कहेंगे foundation की गहराई, इसे क्या कहेंगे, foundation की गहराई डी, इसे क्या कहेंगे, foundation की गहराई डी। चीजें समझ आ रही।
अब समझिएगा, हम पूछ दें आपसे कि ये क्या चीज़ है, हम पूछ दें ये क्या चीज़ है, तो आप कहेंगे सर ये तो आप त्रिभुज बना रहे हैं खाली खाली, और एक खाली खाली त्रिभुज किसका सिंबल है? ये पीसीसी का सिंबल है। ये किसका सिंबल है? पीसीसी का सिंबल है। यानी क्या चीज़ है? पीसीसी है। ये क्या चीज़ है भाई? पीसीसी है। हम कहेंगे ये फर्स्ट खसका, फर्स्ट फुटिंग, ये क्या हो जाएगा आपका सेकेंड फुटिंग, और ये क्या हो जाएगा आपका थर्ड फुटिंग। फाउंडेशन यहीं तक है, इसके बाद क्या हो जाएगा आपका दीवार हो जाएगा, है ना। तो देखिए बिल्डिंग का ना दीवार का जो भाग, दीवार का जो भाग ग्राउंड लेवल से नीचे रहता है उसे कहते हैं सब स्ट्रक्चर, है ना। उसे क्या करते हैं, कहते हैं मेरे भाई, उसे कहते हैं हम लोग क्या, सब स्ट्रक्चर, ठीक है। उसे कहते हैं हम लोग सब स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर बिल्डिंग का यानी दीवार का वह भाग जो ग्राउंड लेवल से नीचे है उसे कहते हैं सब स्ट्रक्चर, और बिल्डिंग का वह भाग जो ग्राउंड लेवल का ऊपर उसे कहते हैं सुपर स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं हम लोग? सुपर स्ट्रक्चर, है ना। अब देखिए चीजें समझ आ गई, थ्री डी फाउंडेशन काफी लंबा जाएगा, है ना। अब आपको क्या यही बनाना है? नहीं, अब क्या बनाना है, बस ये वाली चीज आपको बनाना है। कौन सी चीज बनाना है भाई, उसको हम क्या करते हैं, कलर करते हैं। बस ए वाली चीज आपको बनाना है, ए वाली चीज, साइड व्यू क्या बनाना है, बस ए वाली बनाना है जिसको हम कलर किए हैं, है ना। बस क्या बनाना है आपको, साइड व्यू बनाना है, ए वाला, ठीक है, है ना, ए वाला बनाना है। लेकिन ए वाले बनाना के, बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, डाटा चाहिए कि भाई आखिर में फाउंडेशन की चौड़ाई कितनी होगी। चीज़ें समझ आ रही, फाउंडेशन की चौड़ाई कितनी होगी, फाउंडेशन की गहराई कितना होगा, दीवार की मोटाई कितनी होगी, इन खसकों की चौड़ाइयाँ मोटाइयाँ कितनी होंगी, ये सब डाटा आपको चाहिए तभी तो बना पाएंगे। तो क्या करें, आप डाटा नोट करें। चलिए डाटा नोट करते हैं, इससे पहले हम सारा मिटाते हैं, ठीक है। यानी अब आपका क्या बनेगा, क्वेश्चन शुरू हो जाएगा करना, ठीक है। अब हम क्या लेंगे, क्वेश्चन लेंगे, क्योंकि अब आप जान चुके हैं बहुत सारी चीज़ें। अब क्या हो चुका, बहुत सारी चीज़ें जान चुके हैं। अब इसको हम करते हैं साइड में और थोड़ा थोड़ा बस आपको दिखाई दे, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या होगा, एक लाइन का बस क्वेश्चन आएगा, कहेगा क्वेश्चन क्या देगा फाउंडेशन में, एग्जाम में बस एक लाइन का क्वेश्चन आता है कि 30 सेंटीमीटर वाल, 30 सेंटीमीटर वाल थिकनेस के लिए, 30 सेंटीमीटर वाल थिकनेस के लिए, वाल थिकनेस मतलब दीवार की मोटाई के लिए, 30 सेंटीमीटर दीवार के, दीवार के मोटाई के लिए, 30 सेंटीमीटर दीवार के मोटाई के लिए, के लिए, के लिए खसकेदार नींव का, खसकेदार, खसकेदार नींव का, नींव का drawing बनाइए, नींव का आरेख खींचिए, यही लिख दें, आरेख खींचिए, आरेख खींचिए। एक लाइन का क्वेश्चन देगा। अब इन, अब दीवार की मोटाई ही आप जानते हैं चेंज करेगा, क्या कहेगा कि कहेगा कि तीस सेंटीमीटर की जगह लिख देगा बीस सेंटीमीटर दीवार की मोटाई के लिए खसकेदार नींव लिखिए, चालीस सेंटीमीटर दीवार की मोटाई के लिए खसकेदार नींव बनाइए। या फिर सिर्फ इतना कह सकता है, क्या कह सकता है कि बीस सेंटीमीटर दीवार मोटाई के लिए नींव बनाइए। वो ये नहीं कहा कि खसकेदार नींव बनाइए, वो सिर्फ ये कह देगा, कहा नहीं देगा, कहता है, ऐसा कहता है, इसीलिए हम बता रहे हैं कि तीस सेंटीमीटर दीवार की मोटाई के लिए नींव बनाइए। तो आप तो कंफ्यूज जाएंगे, अरे ये तो हमको नींव कह दिया बनाने के लिए, सर तो बहुत सारे नींव पढ़ाए हैं, कौन सा नींव बनाए, लेकिन आपके सिलेबस में कौन सा नींव है, खसकेदार नींव है ना। तो कहा कि तीस सेंटीमीटर वाल के लिए सिर्फ कहा वो नींव बनाइए, तब भी आपको कौन सी नींव बनाना है, खसकेदार ही नींव बनाना है, क्योंकि आपके सिलेबस में वही है ही, तो उसके बाहर नहीं आएगा। ऐसा नहीं है कि फोर्थ सेमेस्टर का drawing इसमें पूछ दे या फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर का drawing इसमें पूछ दे, ऐसा तो होगा नहीं। तो आप समझ गए, या तो सिर्फ कह देगा खसकेदार नींव तो कोई दिक्कत नहीं है, यदि कहेगा कि इतने सेंटीमीटर दीवार मोटाई के लिए नींव बनाइए तब भी आपको यही नींव बनाना है। ठीक है, आगे बढ़ें, चलिए बढ़ते हैं। अब हम आपसे कहते हैं मेरे लाल जाओ नींव बनाओ, नींव बनाइए जाइए जिसकी दीवार की मोटाई तीस सेंटीमीटर है। तो आप हमसे पूछेंगे, कहेंगे सर आप ये बताइए कि दीवार की, ये तो दीवार है, ये तो दीवार है ना, इसकी मोटाई कितनी रखे हैं आप, तीस सेंटीमीटर, यही तो है, इसकी मोटाई तीस सेंटीमीटर रखे हैं ना। आप ये बताइए कि foundation कितना चौड़ा खोदें, ग्राउंड लेवल से नीचे यानी foundation कितना गहरा खोदें। सबसे पहले मेरा यही सवाल आएगा कि foundation गहरा कितना होगा और foundation चौड़ा कितना होगा, तभी तो foundation बना पाएंगे। तो उसके लिए एक फार्मूला आता है। क्या फार्मूला आता है भाई कि दीवार की मोटाई, दीवार की मोटाई, दीवार की मोटाई स्मॉल टी कितना दिया है, तीस सेंटीमीटर, स्मॉल टी नहीं मेरे लाल, कैपिटल टी, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका मोटाई, हाँ मोटाई क्या हो जाएगा, कैपिटल टी कितना दिया है, तीस सेंटीमीटर। अब हमको क्या निकालना पड़ेगा, foundation की चौड़ाई यानी नींव की चौड़ाई। तब हम इसका फार्मूला एक लिखेंगे, नींव की नींव की चौड़ाई। अब नींव की चौड़ाई का फार्मूला क्या है, B, capital B equal to क्या होता है, टू टी प्लस थर्टी। ये थंब रूल कहते हैं, थंब रूल। थंब रूल मतलब एग्जैक्ट नहीं होता है, थंब रूल मतलब होता है कि मोटा मोटा है ना, एकदम एग्जैक्ट नहीं है। थंब रूल मतलब होता है कि मोटा मोटा होता है, ठीक है। तो टू टी मतलब टू टी प्लस थर्टी, ये क्या हो जाएगा, नींव की चौड़ाई मिलेगा। अब टू आपको पता है, टी का मान दिया हुआ है तीस सेंटीमीटर और, और, और थर्टी तो थर्टी रहेगा, तो कितना हो जाएगा साठ और तीस कितना हो जाएगा नब्बे सेंटीमीटर। कैलकुलेटर इस सब्जेक्ट में अलाउ है, कैलकुलेटर लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो नींव अब आपको पता चल गया कि नींव कितना चौड़ा रहेगा, नब्बे सेंटीमीटर चौड़ा नींव हम बनाएंगे। तो आप कहेंगे फिर सर बता दीजिए हमको कितना गहरा बनाएंगे, है कि नहीं। तब फिर हम लिखेंगे नींव की गहराई, क्या लिखेंगे, नींव की गहराई, है ना, गहराई कैपिटल डी। तो नींव की गहराई कैपिटल डी कितना रखते हैं, नींव की गहराई कैपिटल डी कितना रखेंगे, सब मिटा दें क्या, है ना, मिटाते हैं, ऐसे मन कर रहा था मिटाने का, ठीक है। हाँ, नींव की गहराई, नींव की गहराई, नींव की गहराई कितना रखेंगे, नींव की चौड़ाई के बराबर, नींव की चौड़ाई के बराबर। नींव की गहराई कितना रखेंगे, नींव की चौड़ाई यानी कैपिटल बी, है ना, यानी नींव की गहराई कैपिटल डी। नींव की गहराई कितना रखेंगे, नींव की चौड़ाई के बराबर। तो आप कहेंगे कैसे रख दिए, बता दें। देखिए नींव की गहराई नींव की चौड़ाई के बराबर रखेंगे, ठीक है। कैसे रखेंगे, क्योंकि <laughs> हम सोच रहे दूसरा स्लाइड लाए, लग रहा है डिलीट हो गया, क्योंकि ये जो स्प्रीड फुटिंग foundation है ना, ये जो स्प्रीड फुटिंग foundation है ये उथली नींव है। जो स्प्रीड फुटिंग foundation है उथली नींव है। हम क्या बताए थे, जो उथली नींव होता है, उथली नींव होता है ना, वो क्या होता है, उसकी जो चौड़ाई होती है वो गहराई से अधिक या फिर गहराई से अधिक या फिर बराबर होती है। हम बताए थे कि नहीं, उथली नींव है। जो स्प्रीड खसकेदार नींव है वो एक तरह की उथली नींव है, और उथली नींव में, उथली नींव में क्या होता है, चौड़ाइयाँ और गहराइयाँ एक दूसरे के बराबर हो सकती हैं। देखिए है ना, सिंबल था कि नहीं, क्या था ये, ऐसा था और ऐसा था। इसीलिए नींव की चौड़ाई, नींव की गहराई, नींव के गहरा, नींव की सॉरी नींव की गहराई नींव की चौड़ाई के बराबर रख दिए, आपका क्या हो गया, उथली नींव।
लेकिन, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि नींव की गहराई नींव की चौड़ाई के बराबर या, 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 या 20 सेंटीमीटर, 20 से 30 कुछ भी जा सकते हैं, कोई कसम नहीं खाए हैं कि 20 ही जाएंगे, या 20 सेंटीमीटर तक, तक अधिक रख सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, मेन कंसेप्ट ही आएगा, अधिक रख सकते हैं। ये चीजें कोई नहीं बताएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, है ना। इसलिए हम बेसिक सारी चीजें बता रहे हैं। हम क्या बता रहे हैं कि नींव की गहराई नींव की चौड़ाई के बराबर या 20 सेंटीमीटर तक अधिक रख सकते हैं। यानी कि हम क्या कह सकते हैं, यानी कि इसको मिटा रहे हैं हम अभी, यानी कि हम क्या कह सकते हैं, यानी कि अरे अरे भी मिट गया, यानी कि अधिक रख सकते हैं, रख, रख सकते हैं। यानी हम कहना यह चाहते हैं कि जो नींव की गहराई है कैपिटल डी, उन नींव की चौड़ाई के बराबर यानी 90 सेंटीमीटर या, या 20 सेंटीमीटर तक अधिक, या, या, या ठीक है, 20 सेंटीमीटर तक अधिक, या फिर 100 सेंटीमीटर या 110 सेंटीमीटर, 120 भी हो सकता है, कोई और चीज नहीं है, लेकिन कहने मतलब अधिक रख सकते हैं, ज्यादा, ज्यादा अधिक आपको नहीं रखना है, इसलिए हम 20 से अधिक नहीं लिखे हैं, ठीक है। यानी नींव की गहराई नींव की चौड़ाई के बराबर या 20 सेंटीमीटर अधिक रख सकते हैं, यानी तीनों हम रख सकते हैं। लेकिन यहाँ एक दिक्कत होगा, क्या दिक्कत होगा कि जैसे ही गहराई ये मान लेते हैं आप 100 रख दिए, गहराई मान लेते हैं आप कितना रख दिए मेरे लाल, 100 रख दिए। अब क्या होगा देखिएगा, जो चौड़ाई है और गहराई है, जो चौड़ाई तो 90 ही है और गहराई क्या हो गया आपका 100 हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? क्योंकि हम कह रहे हैं ना 20 सेंटीमीटर अधिक रख सकते हैं, तो आपका मन किया कि 100 रखने का, 110 रखने का। जैसे ही गहराई 100 मतलब 100 रखे, यहाँ क्या हो गया, गहराई बढ़ गया। और जैसे ही चौड़ाई से गहराई अधिक हुआ, ये तो गहरी नहीं हो गया। एक, एक किसका, एक किसका मतलब कि कंसेप्ट है, ये तो गहरी नींव बताता है ना, जबकि खसकेदार नींव है जो, वो तो उथली नींव है। तो फिर आईएस कोड क्या कहता है, आईएस कोड जो कह दिया वो मानना ही मानना, आईएस कोड रिसर्च करके बताया जाता है। आईएस कोड समझ गए, यहाँ से हो गया। तो आईएस कोड मिटाए ना इसको, इसको मिटाते हैं, ठीक है। जैसे हम नींव की गहराई हम रखेंगे यहाँ, जैसे क्या हम यहाँ रखेंगे, हम 20 सेंटीमीटर तक अधिक रख सकते हैं, ठीक है, है ना। तो हम रख रहे हैं 90 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर और 110 सेंटीमीटर हम कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन हम रख ले रहे हैं कितना, हम रख ले रहे हैं कितना, कितना रख ले मेरे लाल, 100 सेंटीमीटर। कितना रख लिए, 100, है ना। चलिए इसको बैक करते हैं, थोड़ा रेड में ले लेते हैं इसको, येलो में। कितना रख लिए, थोड़ा दिखाई देना चाहिए, कितना रख लिए हम, 100। हम रख कुछ भी सकते हैं, फिर हम कहना है कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन हम 100 ले लिए क्योंकि आपको हमको समझाना है सारे कंसेप्ट। 100 रख लिए, ये तो गहरी नहीं हो गया क्योंकि इसकी चौड़ाई 90 है, गहराई 100 हो गया, ये तो गहरी नहीं बता। लेकिन आईएस कोड क्या कहता है, आईएस कोड जो कहता है ना, कहता है कि उथली नींव, जो उथली नींव है, उथली नींव है, एक नोट में लिख सकते हैं, इसको नोट करके लिख सकते हैं आईएस कोड के अनुसार। नोट क्या है कि उथली नींव गहरी नींव हो सकती है, उथली नींव गहरी नींव, उथली नींव गहरी नींव हो सकती है, उथली नींव गहरी नींव हो सकती है, लेकिन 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 उथली नींव गहरी नींव हो सकती है, लेकिन गहरी नींव, लेकिन गहरी नींव, गहरी नींव उथली नहीं हो सकती, गहरी नींव उथली नींव नींव नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। चीजें समझ आ रही हैं हम क्या लिख रहे हैं, नहीं आ रही है, भी हम समझा रहे हैं। मतलब क्या हुआ, आईएस कोड क्या कह रहा है, साफ साफ आईएस कोड कहता है कि उथली नींव जो है ना वो गहरी हो सकती है, लेकिन गहरी नींव उथली नहीं हो सकती। मतलब क्या है कि जो उथली नींव है यानी ऊपर ऊपर, उथली नींव की गहराई क्या होती है, कम होती है, तो उथली नींव जो ऊपर ऊपर है उसको गहरी नींव बना सकते हैं, यानी उसकी गहराई अधिक रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। मेरे भाई आप 1 मीटर गहरा पर नींव बनाने वाले थे, 1 मीटर गहराई का नींव बनाने वाले थे, अब 1.5 मीटर गहरा नींव बना देंगे तो आपका तो और मजबूत होगा ना, जितने गहराई में चलते जाएंगे और मजबूत हो जाएगा, लेकिन पैसा लगेगा, तो हमको यहाँ पैसा थोड़ी देखना है, वो अब देखेंगे 6 सेमेस्टर में, ठीक है। तो वही है कि उथली नींव गहरी हो सकती है, यानी कम गहराई पर लेके जाना था, थोड़ा सा अधिक गहराई पर लेके चले जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। उथली को आप गहरी बना सकते हैं, लेकिन गहरी को उथली नहीं बना सकते। गहरी मतलब ज्यादा गहरा तक हमको लेके जाना था तो उसको कम गहराई तक नहीं ले जा सकते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? क्योंकि अधिक गहराई तक लेके जाना था और कम गहराई तक लेके जाएंगे तो कमजोर होगा, लेकिन कम गहराई तक लेके जाना था, अधिक गहराई तक लेके जाएंगे तो मजबूत होगा। फिर हम रिपीट कर रहे हैं कि उथली नींव गहरी हो सकती है, गहरी नींव उथली नहीं हो सकती, यानी गहराई 90, 100, 110 सेंटीमीटर तक रख सकते हैं। बताइए कोई दिक्कत है? नहीं सर, आगे बढ़िए। तो फिर 90 और 110 को मिटाते हैं कि रहने दें? रहने ही देते हैं, ठीक है।
अब देखिएगा इतना चीज़ समझ आ गई। अब आपको पीसीसी की मोटाई, यही तो पीसीसी है, इसकी मोटाई भी तो चाहिए भाई, कितना मोटा पीसीसी डालेंगे हम। आपके घर में ईंट डाला जाता है, लेकिन हम ठहरे इंजीनियर, आप भी ठहर जाएंगे कुछ दिन में इंजीनियर, आप ईंट नहीं डालेंगे, आप कंक्रीट डालेंगे। कंक्रीट हम बताए थे गिट्टी को नहीं कहते हैं, कंक्रीट सीमेंट बालू और पत्थर की गिट्टी को जब पानी के साथ मिलाते हैं तो उसे कहते हैं कंक्रीट, उसे हम सीमेंट कंक्रीट भी कहते हैं। हम क्या डालेंगे, सीमेंट कंक्रीट डालेंगे, ठीक है। पीसीसी, सॉरी क्या डालेंगे, पीसीसी। तो कितना मोटा डालना है पीसीसी, उसकी भी निकालना पड़ेगा। तो पीसीसी की मोटाई लिखेंगे, है ना। क्वेश्चन को हम मिटाते हैं, क्वेश्चन जी ऊपर चलिए, क्वेश्चन जी गए ऊपर, ठीक है। अब क्या निकालेंगे, लिखेंगे पीसीसी की मोटाई, ठीक है। कहाँ गए भाई, पीसीसी की मोटाई, है ना। दो चीजें मिल गई, नींव की चौड़ाई, दीवार की मोटाई भी, वो तो क्वेश्चन में दिया था, उसके बाद नींव की गहराई भी मिल गया। हम लिए हैं सौ, आप कुछ भी लिख ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, पीसीसी की मोटाई, ठीक है ना, कहाँ गया भाई, हाँ लिखना था हमको पीसीसी की मोटाई। तो पीसीसी की मोटाई क्या होगा, पीसीसी की जो मोटाई होगा इसे स्मॉल टी से दिखाएंगे, वो क्या होगा, नींव की गहराई का बाई थर्ड, नींव की गहराई, नींव की गहराई का बाई थर्ड, यानी नींव गहराई कितना है सौ, क्या कितना हो जाएगा तीन, तो कितना आ जाएगा तैंतीस दशमलव तीन तीन, यानी हम कितना ले लेंगे इसे पैंतीस सेंटीमीटर। क्योंकि फाउंडेशन में, फ्लोर में, रूफ में हम कोशिश करते हैं पाँच के अनुपात में चलें, ठीक है। जो थंब रूल है, यानी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, उसको हम घटा बढ़ा देते हैं, घटाना बिल्कुल नहीं है, बढ़ाना ही है। जैसे कि ऐसा ही है ना, क्योंकि हम लोग का आदत है कैलकुलेटर से कैलकुलेट करने का, तो कैलकुलेटर अलाउ है तो हम लोग थोड़ा भी कैलकुलेशन करते हैं ना तो हम लोग के मन में शक बना रहता है, कहीं गलत तो नहीं लिख दिया, ठीक है। अब बहुत लोगों के दिमाग में यह होगा कि भाई तैंतीस दशमलव तीन तीन को पैंतीस लिख दिया, फाउंडेशन में हम पाँच के अनुपात में चलेंगे, हम बात कर रहे हैं, तैंतीस नहीं लिख सकते, ठीक है। अब बहुत लोगों के दिमाग में होगा सर क्या इकतीस रहेगा तो तीस लिख देंगे, इकतीस, जैसे कि हम क्या कहना चाहते हैं, इकतीस दशमलव तीन तीन रहेगा तो क्या हम तीस लिख देंगे, नहीं। यदि आपका इकतीस आ गया, कह रहा है कि फाउंडेशन यानी पीसीसी इकतीस सेंटीमीटर मोटा है, अब बताइए इकतीस के जगह यदि आप तीस बना देंगे, चौड़ाई घटा देंगे तो, तो कमजोर हो जाएगा। समझ रहे हैं चीजें? कहने का मतलब फाउंडेशन लोड, लोड तभी ले पाएगा जब वो इकतीस दशमलव तीन, एक हम एग्जांपल दे रहे हैं, इकतीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर हो और आप तीस कर दिए, आप सोचे इकतीस तीस के करीब है तो तीस कर देते हैं तो, तो कमजोर हो गया। लेकिन इकतीस सेंटीमीटर को यदि आप पैंतीस सेंटीमीटर लिखेंगे तो कमजोर होगा नहीं, वो मजबूत ही होगा। हमको तो मजबूत बनाना है ना, हमको मजबूत बनाना है। तो यदि यहाँ इकतीस आ गया होता तब भी हम पैंतीस ही लिखते, यहाँ बत्तीस आ गया होता तब भी हम पैंतीस ही लिखते, नीचे नहीं आना है, कमजोर हो जाएगा, है ना। तैंतीस आ गया तो पैंतीस लिखना है, यदि पैंतीस दशमलव दो आ गया तो जब चालीस वाला चले जाएंगे हम। अब छत्तीस आ गया, सैंतीस आ गया, फिर चालीस वाला चलेंगे, अधिक लिख देंगे पीसीसी की मोटाई, कम नहीं लिखना है क्योंकि कम लिखने पर कमजोर हो जाएगा। अब बताइए इतना समझ आया कि नहीं, बेसिक कंसेप्ट सारा। अब हम डायरेक्ट क्या बनाएंगे, drawing बनाएंगे। आ गया होगा, drawing बनाए, चलिए drawing बनाते हैं, ठीक है, है ना। अब क्या बनाएंगे हम, drawing बनाएंगे, चलिए ठीक है, है ना। अब देखिए इसी को बनाना है, इसी हरे वाले को माइंड में रखिएगा, इधर से देख के बनाना है, इधर से देख के। सबसे पहले हम चौड़ाई बनाएंगे, फिर गहराई बनाएंगे, फिर फर्स्ट कस का सेकंड हरा वाला ही बनाना है, ठीक है ना। बनाते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले स्केल लिखेंगे। drawing बनाने से पहले हम क्या लिखेंगे, स्केल, स्केल। और कभी भी drawing में स्मॉल लेटर नहीं यूज करना है, है ना। drawing में कभी भी मेरे लाल स्मॉल लेटर यूज करेंगे नहीं, पाप लगेगा फिर, ठीक है, नहीं यूज करना स्मॉल लेटर, ठीक है ना। हाँ सर, चलिए आगे बढ़िए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे स्केल, स्मॉल लेटर नहीं, स्केल क्या हो जाएगा आपका, एक संबंध है दस का, स्केल क्या हो गया, एक संबंध है दस। इसका मतलब क्या अभी समझ आएगा, ठीक है। सबसे पहले हम डाटा को नोट करते हैं जो मेरे पास आया हुआ है। कौन सा डाटा आया हुआ है भाई, ए वाली डाटा आया है। दीवार की मोटाई, दीवार की, दीवार की मोटाई कैपिटल टी था, कितना था, तीस सेंटीमीटर, दिखाई तो दे रहा, कितना था, तीस सेंटीमीटर। उसके बाद नींव की चौड़ाई, नींव की चौड़ाई था, नींव की चौड़ाई था आपका बी, कितना था, नब्बे सेंटीमीटर। अब बताइए हम टाइम ले रहे हैं कि नहीं, टाइम लेते हैं लेकिन डिटेल में पढ़ाते हैं, घबराना बिल्कुल नहीं है, है ना। यदि अभी घबरा गए, अभी तो बहुत कठिन है डगरपन घट की, अभी तो बहुत कुछ पढ़ना है, ये तो पहला टॉपिक है, ठीक है, है ना, ठीक है। नींव की, नींव की गहराई, नींव की गहराई क्या हो जाएगा, सौ सेंटीमीटर। आप नब्बे भी ले सकते हैं, आप एक सौ दस भी ले सकते हैं, हम बताए हैं डिटेल में, ठीक है, है ना। उसके बाद पीसीसी की मोटाई था आपका, पीसीसी की मोटाई। आप इंजीनियर बनेंगे ना, वो बना एकदम नहीं है, पैंतीस सेंटीमीटर आया हुआ था। क्या था? पैंतीस सेंटीमीटर। इतना ही तो डाटा मेरे पास है, है ना। अब देखिएगा अब क्या करेंगे हम, अब drawing हम बनाएंगे स्केल पर, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले है ना, सबसे पहले क्या होगा आपका, सबसे पहले खींचेंगे पीसीसी, नीचे से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या खींचेंगे आप, पीसीसी खींचेंगे भाई। सबसे पहले क्या खींच दिए आप, पीसीसी। कितना खींचे पीसीसी बताइए, पीसीसी कितना चौड़ाई खींचे हैं, कितना कितना चौड़ा खींचे हैं, तो आप कहेंगे सर ए, कितना चौड़ा खींचे हैं बता दीजिए आप, इतना चौड़ा, इतना मतलब कितना, ठीक है, कितना चौड़ा खींचे हैं, नब्बे सेंटीमीटर है कि नहीं, है ना। कितना चौड़ा, नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है, है ना। चलिए नब्बे सेंटीमीटर है, है ना। इसे जो हम खींच रहे हैं इसे कहते हैं एक्सटेंशन लाइन, क्या कहते हैं मेरे लाल, एक्सटेंशन लाइन, ठीक है, ठीक है। हाँ कितना कितना आया है, ये कितना है, नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो हो जाएगा आपका नब्बे सेंटीमीटर। लेकिन आप खींचेंगे कितना, है कि नहीं, लेकिन आप खींचेंगे कितना, ठीक है, लेकिन आप कितना खींचेंगे अभी हम बता दे रहे हैं, नब्बे सेंटीमीटर, लेकिन स्केल पे कितना खींचेंगे, ठीक है, स्केल पे कितना खींचेंगे आप, है ना। चलिए अभी समझ आ जाएगा आपको स्केल पे कितना खींचेंगे। देखिए एक संबंध है दस का मतलब हुआ कि जितना भी दिया है ना उसको दस से भाग दे दीजिए। देखिए नब्बे सेंटीमीटर चौड़ाई था, किससे भाग देना है, दस से, यानी नौ सेंटीमीटर। कितना खींचेंगे आप, नौ सेंटीमीटर, ठीक है ना, है ना। नब्बे सेंटीमीटर समझ आ रही है, नब्बे सेंटीमीटर है, लेकिन जितना स्केल लिए हैं दस से भाग दे दीजिए, जो भी आपका एक्चुअल डाटा है। तो चौड़ाई है नब्बे सेंटीमीटर, दस से भाग दे दीजिए, कितना खींचेंगे स्केल पर, नौ सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए ठीक है, इसको हम क्या बनाते हैं, पीसीसी। पीसीसी को हमेशा हम रेड से बनाते हैं, है ना। देखिए त्रिभुज इधर उधर बनाना है, कल हम सारा बेसिक बता दिए थे, इधर उधर त्रिभुज बनाना है और इसको भरना नहीं है क्योंकि ये पीसीसी है, है ना। और कंजूसी एकदम नहीं करना है, एकदम भरा हुआ दिखना चाहिए, है ना। और ये क्या हो जाएगा, बालू, सीमेंट और बालू। ये क्या हो जाएगा आपका, सीमेंट और ये हो जाएगा आपका बालू, ये हो जाएगा आपका सीमेंट और बालू, ठीक है, हो जाएगा ना। अब समझिएगा, ये बनने के बाद जो पहला खसका होता है, हम कुछ बोल रहे हैं, समझिएगा, ध्यान सुनिएगा। पीसीसी की चौड़ाई यानी foundation की चौड़ाई बनाने के बाद पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर का खसका, तब तक जब तक दीवार के मोटाई के बराबर मोटाई ना मिल जाए। <laughs> उड़ गया होगा ऊपर से ना, डोंट वरी, आ जाएगा, कई बार बोलेंगे, नहीं भी बोलेंगे, अभी हम बनाएंगे, परेशान मत होइए। हम कह रहे हैं कि पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर का खसका, पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर का खसका, कब तक? जब तक दीवार के मोटाई के बराबर मोटाई न मिल जाए। फिर हम कह रहे हैं पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, ध्यान दीजिएगा, जो हम किनारे से छोड़ते हैं उसे ही तो खसका कहते हैं। तो पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का हम बना रहे हैं, देखिएगा, पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, ठीक है। तो देखिए पहला खसका हो जाएगा पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, बस, ठीक है। पहला खसका क्या हो गया आपका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, मतलब क्या हुआ इसका बता रहे हैं, हाँ, दोनों तरफ से कितना कितना सेंटीमीटर छोड़ दिए, पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। कितना छोड़ दिए, पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर छोड़े हैं, ठीक है। हम कहें कि बताइए ये, ये कितना ऊंचा बनाए हैं, देखिए ये तो पता है पीसीसी की, ये तो पता है ना पीसीसी की ऊंचाई मोटाई कितनी है। चलिए ठीक है, अब हम डायरेक्ट रेक्टेंगल वगैरह नहीं लगे, हम पेंसिल से मतलब पेन से इशारा बना देंगे। बताइएगा ए, ए कितना लिए हैं, आप कहेंगे सर ए, ए तो था आपका पैंतीस सेंटीमीटर, है कि नहीं, कितना था आपका पैंतीस सेंटीमीटर। पीसीसी की मोटाई कितना था पैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है, है ना, पैंतीस सेंटीमीटर था, ठीक है, पैंतीस सेंटीमीटर था तो था, क्या कर सकते हैं, पैंतीस था, चलिए ठीक है, है ना। पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर खसका, ध्यान दीजिएगा, यानी आपको पीसीसी तो समझ आ गया होगा। हम कहते हैं सिंपल सा यदि हम पूछें आपसे कि आपको इसमें क्या समझ आ गया होगा, तो आप कहेंगे सर पीसीसी हमको समझ आ गया है, कोई दिक्कत नहीं होगा। पीसीसी, पीसीसी क्या हो जाएगा आपका, पीसीसी कितने का है, पीसीसी देख लेते हैं, एक संबंध है चार संबंध है आठ का। पीसीसी क्या हो जाएगा आपका, एक संबंध है चार संबंध है आठ। चीजें समझ आ रही, एक सीमेंट चार बालू आठ गिट्टी।
पीसीसी की चौड़ाई यानी foundation की चौड़ाई 90 सेंटीमीटर, पीसीसी की मोटाई 35 सेंटीमीटर, यानी इसका काम हो गया, foundation की चौड़ाई का भी काम हो गया, दो का काम खत्म हो गया। अब देखिएगा जो हम बोल रहे हैं, पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का हो गया, लेकिन इसकी ऊंचाई कितनी है, आखिर में इसकी ऊंचाई कितनी है भाई, इसकी किसकी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की ऊंचाई। तो बताइए एक ईंट की ऊंचाई कितनी होती है, नहीं पता होगा क्योंकि अभी आप थर्ड सेमेस्टर में देखिएगा, जो ईंट होता है ना ऐसे ईंट होता है भाई, जो ईंट होता है कैसे होता है आपका, ऐसे ईंट होता है, इसी में गड्ढा बना दिया जाता है और लिख दिया जाता है क्या, Civil Tech solution, है ना, ईंट हो गया। अब ईंट की चौड़ाई कितनी होती है, 19 सेंटीमीटर, ईंट की चौड़ाई 19 सेंटीमीटर, ए चौड़ा मतलब ए वाली चौड़ाई कितना, ईंट की लंबाई 19, चौड़ाई 9 सेंटीमीटर और गहराई कितनी है, गहराई भी 9 सेंटीमीटर है। चीजें समझ आ रहा है, यानी 19 गुणे 9 गुणे 9, ठीक है। जैसे कि हम क्या कर रहे हैं, जैसे कि हम कह रहे हैं किसको क्या ले लें हम यहाँ, यहाँ से, ठीक है, ठीक है, कुछ चीज़ें लेना पड़ेगा तभी आपको ज़्यादा समझ आएगा। जैसे कि ये देख लीजिए, ए, ए, ठीक है, है ना, ए, ठीक है, ढक्कन, तो इसकी लंबाई कितनी है 19, चौड़ाई कितनी है 9, मोटाई कितनी है 9। तो जब चिनाई करेंगे तो चौड़ाइयाँ मोटाइयाँ तो सेम है, लंबाई 19 है लेकिन चौड़ाई और मोटाई क्या है, सेम है, चौड़ाई और मोटाई सेम है। तो उसको ये ऐसे रखिए ऐसे रखिए, मिलेगा तो 9 सेंटीमीटर है, क्योंकि चौड़ाई और मोटाई सेम है। तो ऐसे रखिए ऐसे रखिए, कितना मिलेगा, 9 सेंटीमीटर मिलेगा, ठीक है। लेकिन बनाया जाता है तो ए वाला ऊपर रखा जाता है, यानी मोटाई कितना मिलेगा आपको, ए वाला जब ऊपर रखेंगे टॉप पर तो कितना मिलेगा, 9 सेंटीमीटर। तो 9 सेंटीमीटर को हम क्या मान लेंगे, उसमें हम नीचे मसाला भी तो लगाएंगे, ईंट को रखने के लिए मसाला भी लगाएंगे, तो मसाला ले करके कितना हम मान लेंगे, 10 सेंटीमीटर। तो ये जो बना है ना, है ना, ठीक है, चलिए इसको मिटाई दे रहे हैं। ये जो, ये जो बना था वो कितना था, 10 सेंटीमीटर। चलिए बनाते हैं थोड़ा सा हम चौ-, ओहो, थोड़ा सा हम क्या बनाते हैं, चौड़ा बनाते हैं, देखिए मतलब ऊंचा बनाते हैं, कितना हो जाएगा आपका, 10 सेंटीमीटर। यानी पहला खसका हम बता रहे हैं कितने कितने सेंटीमीटर का, पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का दोनों साइड से, ठीक है, दोनों साइड से कितने कितने का, पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का पहला खसका हो जाएगा आपका, ठीक है, हाँ ठीक है ना, पहला खसका पंद्रह पंद्रह। बताइए कोई दिक्कत है, समझ आ गई? यानी कितना ऊंचा उठाना है, 10। आप देखेंगे कि 35 सेंटीमीटर से अधिक मेरा 10 सेंटीमीटर उठा है, लेकिन आप तो स्केल पे बनाएंगे, 10 सेंटीमीटर उठाने का मतलब क्या हुआ कि 10 को भाग देंगे 10 से, यानी 1 सेंटीमीटर। 10 सेंटीमीटर उठाने का मतलब क्या हो गया, स्केल पे आप कितना उठाएंगे बताइए, आप कितना उठाएंगे भाई, 1 सेंटीमीटर उठाएंगे। कितना उठाएंगे आप, 1 सेंटीमीटर, ठीक है, कितना उठाएंगे, 1 सेंटीमीटर, लेकिन है 10 सेंटीमीटर। चलिए ठीक है, यानी यहाँ से बताइए, यहाँ से एक कितना है, यहाँ से कितना है, 15 सेंटीमीटर।
कितना है? पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। ये कितना है मेरे भाई? पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है, है ना। इसको भी लिखते हैं पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा आपका? पंद्रह सेंटीमीटर। चीजें समझ आ रही? पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का हम पूछ रहे हैं अंदर कितना बचा मेरे लाल, तो कहेंगे सर नब्बे में से पंद्रह पंद्रह घटा दीजिए, यानी कितना बच गया? साठ सेंटीमीटर, है कि नहीं? कितना बच गया? साठ सेंटीमीटर। फिर सुनिए, पहला खसका पंद्रह पंद्रह का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर खसका। अब कितने का खसका छोड़ेंगे मेरे भाई? पाँच पाँच सेंटीमीटर का। कितने का छोड़ेंगे? पाँच पाँच सेंटीमीटर का छोड़ेंगे। अब कितना बच गया ये? ये कितना बचा? पचास सेंटीमीटर। पचास कैसे? क्योंकि साठ था, पांच इधर से छोड़ दिए, पांच इधर से छोड़ दिए, पचास हो गया। फिर फिर पाँच पाँच सेंटीमीटर का, फिर क्या हो जाएगा आपका बताइए? चालीस हो जाएगा, चालीस सेंटीमीटर। फिर क्या हो जाएगा? तीस सेंटीमीटर हो जाएगा, तीस सेंटीमीटर। चीजें समझ आ रही हैं, है ना? अब समझ, अब देखिए हम क्या कर रहे हैं कि पीसीसी बनाने के बाद पहला खसका पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर का खसका, कब तक? जब तक दीवार के मोटाई के बराबर मोटाई न मिल जाए। मिल गया दीवार की मोटाई के बराबर मोटाई? अब नहीं, तो पहला खसका पंद्रह पंद्रह का, उसके बाद पाँच पाँच सेंटीमीटर का खसका, कब तक? जब तक दीवार के मोटाई के बराबर मोटाई न मिल जाए। अब सबको एक, एक लाइन में खींचिएगा, ऐसे ही सबको एक लाइन में खींचिएगा, सबको एक लाइन में खींचिएगा और लेके एक जगह आइए सबको, और लिखना है कैसे, पंद्रह, सॉरी पंद्रह नहीं भाई, पाँच सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा आपका? पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, समझ आ रहा है ना, है ना? तो पाँच पाँच सेंटीमीटर खसका दिखाई दे रहा है ना, खसका, ठीक है। अब देखिए अभी क्या दीवार की मोटाई मिला, नींव की चौड़ाई मिला, पीसीसी की मोटाई मिला, दीवार की मोटाई मिला। अभी क्या दिखाना आपको? नींव की गहराई। तो कुछ नहीं करना है, स्केल को यहाँ रखना है। कितना गहरा है भाई, कहाँ गया? एक सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर, ठीक है। कितना गहरा है आपका? सौ सेंटीमीटर है, ठीक है, है ना। ये पैंतीस सेंटीमीटर था, पैंतीस। अब देखिए सौ जहां तक चला जाए एक लाइन खींच देना, कहाँ से? नीचे से, नीचे से सौ सेंटीमीटर जहां चला जाए वहीं क्या करना है, एक लाइन खींच देना है, एरो बना देना है।
ठीक है। और बताइए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिंबल बन जाएगा किसका, यहाँ पर सिंबल बन जाएगा ग्राउंड लेवल का, ठीक है। यहाँ पर क्या सिंबल बन जाएगा, ग्राउंड लेवल। देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, ग्राउंड लेवल। और बना सकते हैं, ऐसा नहीं कसम नहीं खाएं एक ही बनाएंगे, ठीक है। One two three, one two three, ground level हो गया। इसके बाद क्या होता है, प्लिंथ लेवल। इतना चीज समझ आई होंगी। अब पाँच सेंटीमीटर को उधर ले जाकर उधर लिख सकते हैं, ऐसा कसम नहीं खाएं कि इधर ही लिखेंगे, ठीक है, है ना। यह थोड़ा हमको अजीब लग रहा है, इसको थोड़ा मिटा के पैंतीस लिखते हैं अच्छा से, ठीक है, पैंतीस सेंटीमीटर। हाँ चलिए अब क्या करेंगे हम, सारा चीज तो हो गया है ना। अब प्लिंथ लेवल बनाएंगे। अब प्लिंथ लेवल किसे कहते हैं, देखिएगा ग्राउंड लेवल समझ आ गया ना, ग्राउंड लेवल। अब समझिए प्लिंथ लेवल कहते किसे हैं। अब अपने घर को सोचिए, जंगल में तो रहते नहीं है, घर में ही रहते होंगे, है ना। तो घर का, अपने घर के बारे में सोचिए, जो आपका घर का फर्श है, जो फर्श है उससे नीचे आपके घर के आगे का जो रोड होगा, आपके फर्श से नीचे ही तो होगा, तो जो रोड हो गया वो क्या होगा, ग्राउंड लेवल। भाई ग्राउंड लेवल पे रोड, आपके घर के आगे खड़ंजा बना है, सीसी है, आरसीसी है, जो भी है, तो रोड से आप देखेंगे दो तीन कदम, दो तीन स्टेप सीढ़ी चढ़ करके या एक स्टेप जो भी हो, यानी रोड से ऊंचा घर बनाया जाता है। तो जो फर्श वाला लेवल है ना, जहां पे फर्श बना हुआ है, उसी को हम क्या कहते हैं, प्लिंथ लेवल, कुर्सी तल। ग्राउंड लेवल तो जमीन हो गया, लेकिन जो आपका घर होता है ग्राउंड लेवल, जो आपका फर्श होता है वो ग्राउंड लेवल से ऊंचा बनता है। ऐसा तो नहीं है जमीन पे, मतलब ग्राउंड लेवल पे अपना घर बना देते हैं, नहीं, इसीलिए देखते हैं कि मिट्टी को भरा जाता है। तो ग्राउंड लेवल के ऊपर क्या बनाएंगे, प्लिंथ लेवल बनाएंगे। और प्लिंथ लेवल, चलिए ठीक है, क्या बनाते हैं हम लोग, प्लिंथ लेवल को दूसरे कलर से बनाते हैं। यहाँ क्या बन जाएगा आपका प्लिंथ लेवल, इसे लिखेंगे पीएल, इसे क्या लिखेंगे मेरे भाई, पीएल। ये कितना रहता है आखिर में, प्लिंथ लेवल ग्राउंड लेवल से कितना रहता है, तो 45 सेंटीमीटर से लेकर के 60 सेंटीमीटर तक। कितना लिखेंगे मेरे भाई, 45 से लेकर के 60 सेंटीमीटर। मतलब क्या हुआ, आप 45 सेंटीमीटर रख सकते हैं, आप 50 सेंटीमीटर रख सकते हैं, आप 55 सेंटीमीटर रख सकते हैं, आप 60 सेंटीमीटर। यानी जमीन तल से आपको कर, प्लिंथ लेवल कितना रखना पड़ता है। अब इन दोनों का माने 45 से 60, अब इन दोनों के बीच में क्या बनेगा, फर्श बनेगा। आप अपने ग्राउंड लेवल खड़ंजा पर रहेंगे और यहाँ से सीढ़ी के थ्रू फर्श पर चले जाएंगे। सीधे समझ आ, आ रही होंगी ना प्लिंथ लेवल, नया टर्म है प्लिंथ लेवल, ठीक है। तो आपको एक ऐसा लाइन खींच देना है, ये क्या हो जाएगा आपका प्लिंथ लेवल। और देखिए अभी और बहुत सारी बेसिक चीज को बताएंगे कि कैसे आप, मतलब कि सुंदर, आप नहीं, drawing कैसे सुंदर दिखना है।
एग्जामिनर को सुंदर कैसे drawing को दिखाना है, ठीक है, तो सुंदर दिखाया जाएगा। अभी अभी पहले हमको पूरा इसमें बता लेंगे, कुछ भूले ना। प्लिंथ लेवल हो गया। अब समझिएगा, ये foundation बनने के बाद ये जो foundation है तो ग्राउंड लेवल के नीचे है। ग्राउंड लेवल के नीचे जो ये, ये जमीन है ये सब किसके कंटेक्ट में रहेगी? ये तो ईंट का चिनाई है ना, ये सारा ईंट का चिनाई है। तो बताइए ये सारा किसके कंटेक्ट में है? नम यानी मिट्टी के कंटेक्ट में। किसके कंटेक्ट में? मिट्टी के कंटेक्ट में है। तो foundation का जो ईंट है ना, वो मिट्टी से क्या खींचे, सोख, मिट्टी से नमी को सोखेगा। इधर से भी मिट्टी से नमी को क्या करेगा, सोखेगा। और नमी को सोख, क्योंकि मिट्टी में नमी रहता है, और सोख सोख के कहाँ पहुंचा देगा, ऊपर पहुंचा देगा, आपका प्लास्टर वगैरह पूरा खराब हो जाएगा। तो इससे बचने के लिए, इससे बचने के लिए क्या करते हैं हम लोग, क्या करते हैं कि एक कंक्रीट बनाते हैं। डीपीसी कल बताए थे हम आपको, क्या बनाते हैं हम, कंक्रीट बनाते हैं और इसी पर कंक्रीट के लेयर को बिछा देते हैं। इसी पर क्या करते हैं हम लोग, कंक्रीट के लेयर को क्या करते हैं, बिछा देते हैं। बस आपको क्या करना है, पेंसिल से डार्क कर देना है, ज़्यादा नहीं करना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है। इसी पर क्या करना है, पेंसिल से डार्क कर देना है, ठीक है। पेंसिल से क्या कर देंगे आप, डार्क कर देंगे। और इधर ले जा करके क्या करना है आपको, लिख देना है। क्या लिखेंगे आप, इधर ले जा करके लिख देंगे आप डीपीसी, नहीं लिखेंगे ढाई सेंटीमीटर, चलिए डिटेल में बता दे रहे हैं, ठीक है। ढाई से कितना होता है आपका, लिखेंगे ढाई, ढाई सेंटीमीटर से चार सेंटीमीटर, ठीक ठीक, डीपीसी, डीपी, डीपीसी एक संबंध है, डेढ़ संबंध है तीन, एक संबंध है डेढ़ संबंध है तीन का क्या हो जाएगा आपका, डीपीसी हो जाएगा, ठीक है ना, है ना। कल बताया था डीपीसी का अधिक, अब ढाई से चार सेंटीमीटर नहीं लिखना है, अब यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं, ढाई सेंटीमीटर मोटा, अब तीन सेंटीमीटर मोटा, साढ़े तीन सेंटीमीटर मोटा, चार सेंटीमीटर, आपको एक ही डाटा लिखना है। जैसे पैंतालीस से साठ में एक ही डाटा लिखना था, ठीक है, सब जेई में आते हैं सब। तो ढाई से चार सेंटीमीटर क्या होगा, डीपीसी। अब देखिए डीपीसी क्या है, एक डेढ़ तीन मतलब क्या है, कंक्रीट है। कंक्रीट क्या होता है, क्या आपका छत पानी को नीचे आने देता है? नहीं आने देता है। अब देखिए, अब नमी नीचे से जैसे ही ईंट सोखेगा, नमी को लेके ऊपर जाएगा, यहाँ क्या मिल जाएगा, कंक्रीट का लेयर मिल जाएगा। उस पर पूरे दीवार पे क्या डाला जाता है, कंक्रीट का लेयर मिल जाएगा। कंक्रीट के ऊपर क्या जाएगा, पानी यानी नमी जा ही नहीं पाएगा, आपका दीवार क्या हो जाएगा, बच जाएगा। चीजें समझ आ रही होंगी ना, आ रही होंगी, इतना तो हमको यकीन है। मेरे छोटकू छोटकू बच्चे हैं, बहुत तेज है, हम जानते हैं। इसे क्या कहते हैं, वाल कहते हैं मेरे भाई, इसे क्या कहते हैं, वाल, ठीक है। ये हो जाएगा आपका पीसीसी, ये हो जाएगा आपका ground level, plinth level, wall, ठीक है, है ना। अब समझिएगा, अब समझिएगा, अब देखिए पीसीसी का, अब देखिए दीवार का कुछ सिंबल बताए थे पिछले क्लास में, दीवार का सिंबल देखिए, दीवार का सिंबल ऐसा, है ना। हम बताए थे ना उसी दिन, आगे काम आएगा सारा, ठीक है। बराबर बराबर दूरी बना, देखिए जैसे एक लाइन खींचे 45 अंश पे, दूसरा लाइन खींचे, बीच में कुछ आ गया उसको छोड़ कर खींचना। जैसे देखिए ए लाइन खींचे, ठीक है। अब देखिए इसमें ना ए वाली चीज को नहीं रखते हैं, इस वाले चीज को मिटाते हैं, जो हम आपको लिखने के लिए बनाए थे इस वाले चीज को, ए वाला चीज कि आप समझ आए कि एक रद्दा चला रहे हैं, इसलिए इसको खींचे थे, ए वाला चीज नहीं रहते हैं जो रद्दा है, ठीक है। बस हमको बताए थे कि रद्दा एक चलाते हैं। अभी हम रफ में बनाएंगे, मतलब कि आपको फटाक से बना के दिखा देंगे कैसे बनेगा। ए वाले चीज़ को मिटा देते हैं, ए वाली चीज़ें नहीं रहती हैं, ठीक है। हाँ चलिए बनाइए। देखिए बीच में अंक आ गया, कुछ भी आ गया छोड़िए खींचिए, आ गया छोड़िए खींचिए, ठीक है, आ गया छोड़िए खींचिए, यानी बीच में यदि अक्षर आ रहा है तो उसको छोड़ के लेकिन कंटिन्यू करिए। जब शुरू किए बीच में आ गया रोकिए, लेकिन लास्ट तक लेके जाइए स्केल पर बनाते हुए, ठीक है, है ना। बीच में मतलब अंक वाले कटना नहीं चाहिए, यानी कुछ भी नहीं कटना चाहिए, तीर वगैरह भी नहीं कटना चाहिए। चीज़ें समझ आ रही है, है ना। एक कंप्लीट हो गया अभी, मतलब अभी थोड़ा सा और बाकी है। तो ये वाल का सिंबल है, है कि नहीं, दीवार, यानी दीवार चिनाई जहां भी रहेगा उसका सिंबल यही है, हम बताए थे कल इसको। अब देखिए अब जो दीवार होता है वहाँ प्लास्टर कर देंगे हम, दीवार पर क्या कर देंगे, प्लास्टर कर देंगे। देखिएगा ये दीवार पर प्लास्टर कर रहे हैं। अब इसी पर थोड़ा सा डार्क कर देना है, इसी पर क्या कर देना है, इसी पर क्या कर देना है, थोड़ा सा इसी पर क्या कर देना है, थोड़ा सा डार्क कर देना है। देखिए डार्क कर रहे हैं, आप लोग गलत गलत कर देंगे, ठीक है, रहने देते है ना। पेंस पेंसिल है ना, थोड़ा सा इसको क्या कर देना, उसी पर थोड़ा सा डार्क कर देना। देखिए थोड़ा सा डार्क कर रहे हैं, और ग्राउंड लेवल से देखिए थोड़ा सा डार्क कर रहे हैं, और ग्राउंड लेवल से 10 सेंटीमीटर तक नीचे आ जाएंगे। ग्राउंड लेवल से 10 सेंटीमीटर तक क्या आ जाएंगे हम, नीचे आ जाएंगे। प्लास्टर कर रहे हैं हमें, प्लास्टर का सिंबल है, ठीक है। इधर भी होगा प्लास्टर, ठीक है, प्लास्टर करिए भाई, उसी पर डार्क कर रहे हैं थोड़ा सा, है ना, थोड़ा डार्क कर रहे हैं। देखिए प्लास्टर का सिंबल है, और ग्राउंड लेवल से 10 सेंटीमीटर तक नीचे आ जाइएगा। ग्राउंड लेवल से अब देखेंगे प्लास्टर होगा ना तो जमीन से, जमीन को थोड़ा किनारे से हटा दिया जाता है, फिर नीचे तक प्लास्टर होता है, फिर ढक दिया जाता है, ठीक है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा। अब देखिए डीपीसी को भी थोड़ा हम इसी कलर से मोटा कर दे रहे हैं। देखिए डीपीसी बस थोड़ा सा, यानी सबसे पतला क्या रहेगा, सबसे पतली ये सब लाइनें रहेंगी, इससे मोटा प्लास्टर रहेगा, और प्लास्टर से मोटा क्या रखेंगे, डीपीसी, ठीक है, हाँ जी ठीक है, है ना। डीपीसी हो गया, इसको लिख देंगे हम क्या, इसे लिख देंगे प्लास्टर, प्लास्टर एक संबंध है चार का, क्या हो जाएगा आपका, प्लास्टर हो जाएगा आपका एक संबंध है चार का हो गया प्लास्टर, ठीक है। अब देखिएगा भाई, जब फाउंडेशन बना, दीवार का फुटिंग छोड़ते हुए जब गए, दीवार तो बहुत ऊपर तक जाता है, दीवार तो छत तक जाता है, दीवार कहाँ तक जाता है, छत तक जाता है। तो क्या करना है कि हमको छत तक तो बनाना नहीं है भाई, इसके ऊपर तो एक ही जैसा है, इसके ऊपर कुछ भी बनाएंगे तो ऐसा ही खड़ा खड़ा मिल जाएगा, सीधा मिल जाएगा, लेकिन है कहाँ तक, छत तक। तो इसको यहाँ क्या करते हैं, कंटिन्यूअस का सिंबल बनाते हैं, एक ऊपर लाइन खींचते हैं, एक नीचे लाइन खींचते हैं और दोनों का तिरछा क्या करते हैं, मिला देते हैं। एक इसका सिंबल होता है कंटिन्यूअस का, कैसे है देखिए, ऐसा है, ऐसा है, एक ऊपर खींचे, एक नीचे खींचे और दोनों को क्या किए, मिला दिए, एक कंटिन्यूअस का सिंबल है, ठीक है, बन गया कंटिन्यूअस। यानी ऊपर तो बहुत है भाई, दीवार ऊपर गया हुआ है, लेकिन हम उसमें इंटरेस्टेड ही नहीं है। हम कहाँ इंटरेस्टेड हैं, फाउंडेशन में, अपने नीचे इंटरेस्टेड है। हम पूरा फोकस कहाँ करेंगे, नीचे। एक कंटिन्यूअस का सिंबल बना देंगे कि ऊपर गया है, हमसे उससे लेना देना नहीं है, ठीक है, वो किसी और की अमानत है। कहने का मतलब है कि छत जब हम पढ़ेंगे तब हम उसको पढ़ेंगे, ठीक है ना, छत में पढ़ेंगे। इतना मतलब कि हम कहते हैं कंप्लीट हो गया आपका फाउंडेशन, तो हो गया, कंप्लीट हो गया फाउंडेशन। आई होप आपको समझ आए होंगे। लेकिन एक बात ये मतलब कि ध्यान दीजिएगा कि जो एरो होगा, एरो, एरो जानते हैं ना, एरो बनाते हैं, वो अच्छे से बनाइएगा जैसे आपको engineering drawing में सिखाया गया होगा। यदि आपको एरो बनाना नहीं आता है तो आप कमेंट करिएगा, अगला क्लास हम पढ़ाएंगे तो एरो जब उसमें बनाएंगे तो एरो को क्या कर देंगे, उसमें हम बना देंगे। फिर हम ये कहते हैं कि देखिएगा, है ना, इतना हो गया चीज़ें। लिखने वाला काम देखेंगे तो हम एक तरफ किए हैं, देखिए पीसीसी, देखिए पीसीसी इधर लिखे हैं, डीपीसी इधर लिखे हैं, प्लास्टर इधर लिखे हैं, वाल इधर लिखे हैं, यानी लिखने वाला काम एक साइड में और दर्शाने वाला काम एक साइड। देखिए पैंतीस यहाँ दर्शाए हैं, सौ यहाँ दर्शाए हैं, पैंतालीस से साठ यहाँ दर्शाए हैं। इससे क्या होगा, एग्जामिनर को आसानी होगा समझने में। और जब एग्जामिनर को आसानी हुआ तभी आपको नंबर दिया, ठीक है। तो लिखने वाला काम एक साइड, दर्शाने वाला अंक वाला दर्शाने वाला काम एक साइड, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए स्केल तो आपको समझ आ गया होगा, कुछ नहीं है स्केल में, जो भी वहाँ डाटा है, जैसे 45 सेंटीमीटर तो लिख देना है 45 सेंटीमीटर और भाग दे देना है जो स्केल लिए हैं 10 से, तो बताइए कितना सेंटीमीटर आ जाएगा, 4.5 सेंटीमीटर। समझ रहे हैं। जैसे कि, जैसे कि और क्या चीज़ है, और कुछ जैसे कि 100 सेंटीमीटर तो लिख देना है आपका 100, क्या लिख देना है कि 100 सेंटीमीटर, जो भी लिए हैं स्केल 10 लिए हैं, 10 से भाग दे देंगे तो आ जाएगा 10 सेंटीमीटर, ठीक है। ये चीज है। जैसे कि अभी एक चीज और समझ लीजिए, जैसे और समझना है क्या, और क्या समझना है आपको कि जैसे मान लीजिए कि एम एम में आ गया, क्या आ गया आपका एम एम में, पच्चीस एम एम, पच्चीस एम एम। अब पच्चीस एम एम को कितना स्केल पे खींचेंगे वो आगे आएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, जितना भी है ना उसमें दस से भाग दीजिएगा, ऊपर जो यूनिट ऊपर रहेगा वही यूनिट आएगा, ढाई एम एम। ऊपर एम एम था, एम एम आ गया, समझ रहे हैं। ऊपर सेंटीमीटर था तो सेंटीमीटर आएगा, यानी जो ऊपर यूनिट रहेगा दस भाग देंगे वही यूनिट आ जाएगा, है ना। तो बहुत घबराना नहीं है। यदि आपको, आपको नब्बे परसेंट, हम जानते हैं कि सौ परसेंट समझ आया होगा, लेकिन यदि आपको नब्बे परसेंट भी समझ आया तो बहुत है, क्योंकि ये Civil Engineering drawing का फर्स्ट टॉपिक है ना, लेकिन हम जानते हैं आपको आया होगा, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हुआ क्या, स्प्लिट फुटिंग foundation का drawing, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करिएगा, है ना। तो फिर इसको बना के व्हाट्सएप पर सेंड करिएगा, चेक कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि सबको आपकी जिम्मेदारी है सबको बताना कि कहीं क्लासेस चल रही हैं जो एकदम डिटेल में चल रही हैं। लोग आते हैं दस मिनट में drawing पढ़ा के चले जाते हैं, समझ नहीं आता है कि हमको देखना कहाँ से है, आखिर में होता कैसा है, समझना कैसे है, ठीक है। हम देखिए आए, सबसे पहले हम बताए कि foundation क्या होता है, फिर हम बताए कि कैसे कैसे उसको बनाते हैं, फिर हम बताए कि देखते किधर हैं, आपके घर में कैसे बनता है, हम इंजीनियर उसको कैसे बनाएंगे, फिर इसको हम थ्री डी बनाए, तब जा कर के ये आपका फाइनल आया है कि आपके पास स्प्लिट फुटिंग foundation का drawing, ठीक है। तो I hope आप इस बात को समझेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि मोहब्बत दोनों तरफ से होता है तो ज़्यादा दिन तक चलता है, ठीक है। तो I hope आप समझेंगे। आज के लिए बस इतना है, मिलते हैं अगले लेक्चर में फ्लोर के साथ। All the very best.